हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारी आज की कथा है काशी में स्थित द्रौपदादित्य की, जिनके दर्शन मात्र से कभी अन्न की कमी नहीं होती है। इस कथा में हम ये भी जानेंगे कि सती द्रौपदी के द्वारा बनाया गया भोजन आखिर खत्म क्यों नहीं होता था, आखिर क्या विशेषता थी उनके भोजन में जिससे सारे संसार का पेट भर सकता था, कहीं उनका बर्तन तो कोई विशेष नहीं था। कथा शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे और भी धार्मिक और pauranik kathaओं को आपके लिए लेके आते रहेंगे। द्रौपदादित्य की कथा इस प्रकार है। आषाढ़ मास में उगने वाले सूर्य को वरुण या अरुण नाम से जानते हैं, जिन्हें द्रौपदादित्य भी कहते हैं। वरुण सूर्य के साथ वशिष्ठ ऋषि, सहजन्य नाग, रंभा अप्सरा, हुहु गंधर्व, शुक राक्षस तथा चित्रस्वन नामक यक्ष उनके रथ पर विराजमान रहते हैं। अरुण सूर्य पाँच हजार किरणों के साथ तपते हैं तथा इनका वर्ण श्याम है। द्रौपदादित्य की कथा इस प्रकार है कि एक समय अत्याचारी दुर्योधन द्वारा छल पूर्वक पांडवों का सब कुछ हरण कर लिया गया। वे महाबलशाली पांचों पांडव द्रौपदी सहित वन वन भटकने के लिए बाध्य हो गए। अपने पतियों की इस दारुण कलेश से द्रौपदी को बहुत कष्ट हुआ। उन्होंने भूख प्यास के महान कष्ट से मुक्ति के लिए काशी में भगवान सूर्य की आराधना की। द्रौपदी के आराधना से प्रसन्न होकर भगवान अंशुमाली प्रकट हुए और उनसे इच्छानुसार वर मांगने के लिए कहा। द्रौपदी ने कहा, प्रभु यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो इस विपत्ति काल में हमारे भोजन की समस्या का समाधान कीजिए। भगवान सूर्य ने द्रौपदी को कलछी ढक्कन के साथ एक बटलोई दी और कहा, महाभागे, जब तक तुम भोजन नहीं करोगी तब तक जितने भी भोजनार्थी तुम्हारे पास आएंगे सबके सब इस अक्षय पात्र में बने भोजन से तृप्त हो जाएंगे। तुम्हारे भोजन कर लेने के बाद यह खाली हो जाएगा। तुम्हारी आराधना से प्रसन्न होकर एक वर और तुम्हें देता हूँ। जो मनुष्य काशी में विश्वनाथ जी के दक्षिण में स्थित मुझ द्रौपदादित्य की आराधना तथा दर्शन करेंगे, उनकी भूख पीड़ा नष्ट हो जाएगी। उनके संपूर्ण जीवन में कभी भी अन्न की कमी नहीं होगी। दुष्ट दुर्योधन को जब भगवान सूर्य द्वारा द्रौपदी को प्राप्त अक्षय पात्र की बात मालूम हुई तो उसने पांडवों को एक नया कष्ट देने का एक नया उपाय सोचा। एक दिन उसने अपने यहाँ पधारे दुर्वासा ऋषि की भक्तिपूर्वक नाना प्रकार से उनकी सेवा की। दुर्वासा जी ने प्रसन्न होकर उनसे वर मांगने को कहा।
दुर्योधन ने कहा, प्रभु मुझे कुछ नहीं चाहिए। यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो जैसे आपने मुझे सेवा का अवसर दिया वैसे ही पांडवों को भी दे। लेकिन आप वहाँ भोजन करने के लिए तब जाएं जब द्रौपदी भोजन कर चुकी हो। ऋषि दुर्वासा ने एवमस्तु कहकर उनकी विनती स्वीकार कर ली। वे एक दिन पांडवों के पास गए और कहा कि अभी मैं स्नान करके आता हूँ, आज मैं अपने दस हजार शिष्यों के साथ तुम्हारे यहाँ भोजन करूँगा। पांडवों के साथ द्रौपदी चिंता में पड़ गई क्योंकि वह भोजन कर चुकी थी। इस संकट से मुक्ति के लिए उसने भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना की। भगवान श्री कृष्ण ने समय पर पहुंचकर तथा पात्र में बचा हुआ साग का एक पत्ता खाकर तीनों लोक को तृप्त कर दिया और दुर्वासा ऋषि के कोप से पांडवों की रक्षा की। पूरी कथा सुनने के लिए धन्यवाद। कथा अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।